ससुराल नहीं धर्मशाला है। आओ बहू, अपने नए परिवार से मिलो। ये तुम्हारे ताऊ ससुर और ताई सास हैं, ये तुम्हारी नंद और देवर, और इन्हें तो तुम जानती हो, तुम्हारे जेठ और जेठानी और उनके दो बच्चे। चलो एक एक करके सबके पैर छूकर उनसे आशीर्वाद लो।
अपनी सास संगीता की बात सुन नई नवेली बहू अमृता एक एक कर सबके पैर छूने लगती है। इतने भारी लहंगे में बार बार झुककर पैर छूने की वजह से बेचारी अमृता के कमर में दर्द शुरू हो गया था।
हे भगवान, एक तो इतनी गर्मी, ऊपर से ये भारी लहंगा, और ये लोग हैं जो खत्म ही नहीं हो रहे। लगता है आज मेरा पूरा दिन सबके पैर छूकर आशीर्वाद लेने में ही निकल जाएगा।
मन ही मन ये कहते हुए अमृता कमर दर्द के साथ सबके पैर छूकर उनसे आशीर्वाद लेती है, जिसके बाद अमृता की नंद और जेठानी उसे अंदर ले आती है। लेकिन जैसे ही अमृता अपने ससुराल को अंदर से देखती है तो वो हैरान रह जाती है।
हे भगवान, मेरा ससुराल तो सिर्फ एक कमरे का है, यहाँ तो कोई दूसरा कमरा है ही नहीं कि सब लोग क्या एक ही कमरे में रहते हैं।
अमृता इतना सोच ही रही होती है कि तभी उसकी नंद अदिति।
अरे भाभी, आपके सोच में खो गई, चलिए बाकी की रस्में भी तो करनी है।
बेचारी अमृता अपने ससुराल वालों के मुताबिक अलग अलग रस्में करने लगती है, जिसमें उसे सुबह से शाम हो जाती है। इतनी सारी रस्मों को करते हुए अमृता काफी थक चुकी थी।
आखिरकार थोड़ा सुकून मिला, अब तो मैं आराम करूंगी। वैसे भी आज मेरी सुहाग रात है, देखते हैं ये मुझे मुंह दिखाई पर क्या देंगे।
अमृता इतना सोच ही रही थी कि तभी घर की सारी औरतें आ जाती हैं, जिन्हें देख।
आप लोग यहाँ? वो क्या है ना, हम सभी औरतें घर के अंदर सोती हैं और जितने भी मर्द हैं वो सब घर के बाहर आंगन में सोते हैं। केतन कहाँ है? केतन तो कब का सो गया। चल बहू, अब तू भी सो जा, शादी की भाग दौड़ में हम सब लोग काफी थक चुके हैं।
सभी लोग अपना अपना बिस्तर लगाते हैं और सो जाते हैं।
मैंने अपनी सुहाग रात पर क्या क्या सपने देखे थे कि हम लोग ढेर सारी बातें करेंगे, वो मुझे तोहफा देंगे, लेकिन सब कुछ पानी में मिल गया। अपना सिक्का खोटा है तो मैं दूसरों को क्या बोलूं। अपनी सुहाग रात के दिन भी मुझे अपनी सास नंद जेठानी के साथ सोना पड़ रहा है।
जैसे तैसे कर अमृता को नींद आती है और वो सो जाती है। सुबह होते ही अमृता नहा धोकर भगवान की पूजा पाठ करके अपनी पहली रसोई की रस्म में इतने सारे लोगों के अलग अलग फरमाइश का खाना बनाती है।
इन लोगों का पेट है या कुआं, इतना सारा खाना बनाने को दे दिया है। किसी से भी ये नहीं हुआ कि नई नवेली बहू है कि जाकर थोड़ी मदद कर दे।
अरे बहू, खाना बना या नहीं? भूख के मारे जान निकली जा रही है।
लाई ताऊ जी, और यहाँ गर्मी में खाना बनाते बनाते मेरी जान निकली जा रही है।
अमृता जैसे तैसे करके गर्मी में जल्दी जल्दी खाना बनाती है और सबको परोसती है।
अमृता बहू, तू तो बहुत अच्छा खाना बनाती है, लेकिन थोड़ा जल्दी बनाया कर। इतना सा खाना बनाने में तेरा तो इतना वक्त लग गया।
हे भगवान, ये इन लोगों को इतना सा खाना लग रहा है, इतना सारा खाना तो मेरा पूरा गांव आराम से खा लेगा।
सबके खाना खाने के बाद अमृता भी खाना खा लेती है और घर का सारा काम खत्म कर अमृता जैसे ही नहाने जाती है।
अरे भाभी रुक जाओ, पहले मैं नहा लूं, मुझे बहुत गर्मी लग रही है। मेरे नहाने के बाद आप आराम से नहा लेना।
अमृता अदिति को नहाने के लिए जाने देती है। अदिति के आते ही जैसे ही अमृता नहाने के लिए जाती है, भाभी मुझे अपने दोस्तों से मिलने जाना था, क्या पहले मैं नहा लूं?
ठीक है,
नितिन के नहाने के आने के बाद अब बेचारी अमृता दोबारा जैसे ही नहाने के लिए जाती है।
मुझे मंदिर जाना था, पहले मुझे नहाने दो फिर तुम नहा लेना।
इतना कहकर मेनका नहाने के लिए चली जाती है। बार बार हर किसी को नहाने के लिए जाता देख अमृता को बहुत गुस्सा आता है।
लगता है अब इस घर में नहाने के लिए भी मुझे लाइन लगा कर रहना पड़ेगा।
अमृता गुस्से में उस दिन आती नहीं है और ऐसे ही रात हो जाती है। घर में सिर्फ दो ही टेबल फैन थे। एक टेबल फैन तो आंगन में सभी आदमी लगाकर सो जाते थे और एक टेबल फैन घर के अंदर रहता था।
अरे मोरी मैया, ये टेबल फैन की हवा किधर जा रही है, जरा इधर करो इसे।
प्रेरणा टेबल फैन को अपनी तरफ कर देती है।
अरे थोड़ा टेबल इधर भी करो, मुझे तो बिल्कुल हवा नहीं लग रही है।
सब लोग टेबल फैन इधर से उधर करने लगते हैं, जिसके चलते अमृता को टेबल फैन की थोड़ी भी हवा नहीं मिल पाती और गर्मी में उसका हाल बेहाल हो जाता है।
ये माँ ने मेरी किस धर्मशाला में शादी कर दी है, यहाँ तो मुझे ना ही तो चैन से नहाना नसीब हो रहा है और ना ही अब सोना।
अमृता रात भर सो नहीं पाती। अगले दिन होते ही अमृता जल्दी जल्दी से घर के सारे काम खत्म करके दोपहर में सोने जाती है कि तभी
ये बॉल मेरी है, छोड़ मेरी बॉल को। नहीं, ये बॉल मेरी है, इसे तो मैं ही खेलूंगा।
रूही और राजू के चिल्लाने की आवाज से अमृता दिन में भी सो नहीं पाती। अपने धर्मशाला जैसे ससुराल में अमृता का हर दिन अब बड़ी मुश्किल और परेशानियों से गुजर रहा था। ऐसे ही एक दिन,
अरे अमृता बहू, तू तैयार नहीं हुई? क्यों माँ जी, कहीं बाहर जाना है क्या? तुझे बताया था ना कि आज हमें मंदिर जाना है, हम घर की सभी औरतें मिलकर आज मंदिर जा रही हैं। अगर मंदिर गई तो वहां पर भी ये लोग मेरी हालत गधे जैसी बना देंगे। इससे अच्छा कोई बहाना बना देती हूँ और घर में आराम करूंगी। माँ जी वो क्या है ना, कल रात से मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही है और इसलिए मैं सोच रही थी कि आप लोग चले जाइए, मैं घर पर ही रह लेती हूँ।
अमृता की बात सुन सभी उसे घर पर छोड़कर मंदिर चले जाते हैं। ये देख अमृता खुश होती है कि आज वो आराम से घर पर रहेगी और सोएगी। लेकिन अमृता की खुशी ज्यादा देर तक नहीं रहती, क्योंकि तभी उसके घर के बड़े जेंट्स आ जाते हैं, जिन्हें देख अमृता घूंघट कर लेती है।
आप सब यहाँ, वो भी इस वक्त?
हाँ वो क्या है ना, आज हम सबका काम जल्दी खत्म हो गया था, इसलिए हम घर आ गए। अमृता जाओ जाकर खाना बना दो, बहुत जोरों की भूख लगी है। और उससे पहले हम सबके लिए शरबत बना देना।
केतन की बात सुन अमृता को केतन पर गुस्सा तो बहुत होता है, लेकिन सबके होने की वजह से अमृता उससे कुछ कहती नहीं और रसोई में जाकर रोते हुए शरबत और खाना बनाने लगती है।
मेरी हिम्मत मारी गई थी जो मैं घर में रुक गई, कम से कम मंदिर जाती तो घर के काम से तो थोड़ी राहत मिलती।
अब धीरे धीरे करके घर की काम की सारी जिम्मेदारियां अमृता पर आनी शुरू हो गई थी। सभी लोग अब धीरे धीरे अमृता पर अपने सारे काम थोपने लग गए थे, जिसके चलते अमृता बहुत ज्यादा परेशान होने लगी थी। भाभी, शाम को मेरे कुछ दोस्त आ रहे हैं, तो उनके लिए आप अच्छा अच्छा खाना बना देना।
अमृता, आज मेरे मायके से भी मेरे भैया भाभी आ रहे हैं, तो उनके लिए भी तुम कुछ अच्छा बना देना। आए इनके दोस्त और मेहमान, और मेहनत मैं करूं? मेरा बस चले तो इन सबको ना एक दिन बॉक्स में बंद करके मार किसी दूसरे देश में भेज दूं। कम से कम इस चिड़ियाघर जैसे धर्मशाला से छुटकारा मिलेगा।
अमृता चूल्हे के पास जाकर खाना बनाने की तैयारी करती है कि तभी केतन आता है और अमृता को पीछे से हग कर लेता है। <laughs> कैसी हो मेरी जान? केतन की बात सुन अमृता केतन को जोर से धक्का दे देती है। अरे क्या हुआ अमृता, तुमने मुझे इस तरह धक्का क्यों दिया?
धक्का ना दूं तो क्या मैं तुम्हारी पूजा करूं? इतनी गर्मी और पसीने से परेशान होकर मैं खाना बना रही हूँ और तुम्हें है कि रोमांस सूझ रहा है। अगर इतना ही रोमांस करने का शौक है ना तो एक अलग कमरा बनवा लो। एक तो तुम्हारा गांव जितना परिवार एक कमरे के घर में रहता है, पता भी है मुझे कि कितनी दिक्कत हो रही है इस घर में। कोई अपना काम नहीं करता, किसी को चाय चाहिए तो किसी को खाना। बहू हूं, कोई नौकरानी नहीं। इतनी बड़ी जमीन है फिर भी सबको इस छोटे से एक कमरे के घर में रहना है। एक दिन देखना मैं तुम लोगों की वजह से पागल हो जाऊंगी।
अमृता का इतना गुस्सा देख केतन वहां से चला जाता है। वहीं गेट पर खड़ी संगीता और प्रेरणा उसकी सारी बातें सुन लेती हैं, जिसे सुन उन्हें भी अमृता के लिए बुरा लगता है। संगीता और प्रेरणा की ये सारी बात बाकी घर वालों को बताती हैं।
अरे एक साथ रहने की आदत की वजह से हम लोग ये भूल गए कि कल की आई नई बहू हमारे साथ कैसे रहेगी।
अच्छी खासी जमीन होते हुए भी हम लोग शुरू से ही एक कमरे में रह रहे हैं।
इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि मिस्त्रियों को बुलवाकर जल्द से जल्द सबके लिए अलग अलग कमरा बनवा देते हैं। रसोई भले ही एक हो, लेकिन अगर कमरा एक हुए तो आगे चलकर हम सबको भी परेशानी हो सकती है। अब सभी लोग पैसे मिलाकर मिस्त्रियों को बुलवाते हैं और सबके लिए घर में अलग अलग कमरा बनवा देते हैं। और अमृता की जेठानी और नंद अमृता और केतन के कमरे को उनकी सुहागरात के लिए अच्छे से फूलों से सजा देती है। वहीं दूसरी तरफ
बहू, हमें माफ कर देना, हमारी वजह से तुझे कितनी परेशानी होती रही, लेकिन हमने कभी इस बात पर ध्यान ही नहीं दिया। लेकिन बहू, अब तुझे और परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। देख, हमने सबके लिए अलग अलग कमरे बनवाए हैं और तेरे कमरे में तो हमने अलग से तेरे लिए बाथरूम भी बनवाया है। और हाँ बहू, हमने सबको कह दिया है कि अब सब अपने अपने काम खुद करेंगे, और रही बात खाने की तो हम सब मिलकर तेरी मदद करेंगे।
अपनी सास की बात सुन अमृता बहुत ज्यादा खुश होती है, जिसके बाद अब अमृता और केतन और आराम से अपने कमरे में रहते हैं। बाकी घर वालों को भी अपने अपने कमरे मिल जाते हैं और इसी के साथ ससुराल के धर्मशाला बनने की कहानी यहीं खत्म होती है।